नमस्कार। विश्वास करो, विश्वासम फलदायकम। विश्वास किस पे करें? यहाँ तो हर कोई विश्वास तोड़ने के लिए बैठा है। जिस पर भी विश्वास किया जाए वो विश्वासघात करने से नहीं चूकता। लेकिन फिर भी ईश्वर का संदेश है, विश्वास करो। विश्वास करना ही पड़ेगा। विश्वास के बिना जीवन की गाड़ी आगे नहीं बढ़ेगी। निश्चित ही हमें किसी न किसी पर तो विश्वास करना ही पड़ेगा और लाइफ तभी आगे बढ़ सकती है जब हम विश्वास करें। पहली बात तो यह है कि हम अपने आप पर विश्वास करें। दूसरा, हम ईश्वर पर विश्वास करें। तीसरा, हम उन लोगों पर विश्वास करें जो चारित्रिक रूप से बहुत मजबूत हैं, जिनका व्यक्तित्व दिखता है, जिनको देखकर हमारी अंतरात्मा कहती है कि ये व्यक्ति सच्चा है। इस व्यक्ति की बातों में ईश्वरानुभूति होती है, इस व्यक्ति की बातों से देवत्व की अनुभूति होती है। और ये आपका अंतर्ज्ञान, आपकी अंतरशक्ति स्वतः बता देगी। कोई बात नहीं, जीवन में एक दो बार ऐसे मौके भी आएंगे जब आप गलत लोगों पर विश्वास कर बैठेंगे, लेकिन वो भी नियति है, भाग्य का खेल है, ईश्वर का विधान है कि आप ऐसे लोगों से मिलते हैं जिनके जरिए आप ठगे जाते हैं, लेकिन वो भी जीवन का एक महत्वपूर्ण सबक बन जाता है। विश्वास क्यों करना चाहिए? यदि हम विश्वास नहीं करेंगे तो फिर कैसे आगे बढ़ेंगे, कैसे जिंदगी को सही ट्रैक पर लेकर आएंगे? क्योंकि हमारी गाड़ी तो कभी भी डिरेल होने लगती है, कभी भी ट्रैक से भटकने लगती है। ऐसे में हमें अच्छे लोगों की बातों पर भरोसा करना ही पड़ता है। अच्छे लोग, महान लोग जो इस दुनिया में हैं या इस दुनिया से चले गए, उन्होंने बहुत कुछ लिखा, उन्होंने बहुत कुछ बताया और उन्होंने जो भी बताया वो हवा हवाई नहीं है। हर व्यक्ति के अंदर एक अंतरात्मा बसती है। वो अंतरात्मा समय समय पर कुछ बातें बताती है।
उस अंतरात्मा के जरिए देवीय शक्तियां कुछ संदेश देती हैं। उन्हीं संदेशों को व्यक्ति किताबों में, ग्रंथों में, पुराणों में लिपिबद्ध करता है। ये ज़रूर है कि उन संदेशों को और ज़्यादा व्यापक बनाने के लिए, लोगों की समझ के अनुसार ढालने के लिए व्यक्ति उसमें कुछ कहानियां भी जोड़ देता है। उस समय के देश काल परिस्थितियों के अनुसार कुछ अनुभव भी जोड़ देता है, कुछ ऐसी बातें जो आज हमें प्रासंगिक नज़र न आए, लेकिन उस वक्त उनका महत्व होता है, इसलिए उन्हें जोड़ा जाता है। मूल भाव को समझना बहुत ज़रूरी है और मूल भाव को यदि हम नहीं समझें तो फिर तो हम भटकते ही चले जाएंगे। इसलिए कहानियों में उलझने की बजाय हमें उन कहानियों के पीछे मौजूद संदेशों को समझना होगा। वो संदेश बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। वो संदेश हमारी ज़िंदगी को बदल सकते हैं और वो संदेश आपको हर जगह से प्रतिध्वनित करते हुए दिखाई देंगे। सभी धर्मों की किताबों में जो मूल बातें हैं वो उन्हीं संदेशों से भरी हुई हैं। उन संदेशों को डिकोड करना, उन संदेशों के वास्तविक स्वरूप को, मर्म को समझना हमारा धर्म है। विश्वास क्यों ज़रूरी है? विश्वास इसलिए ज़रूरी है कि जीवन में हम अविश्वास के कारण, शंका और कुशंका के कारण कई बार गलत फैसले ले लेते हैं। गलत फैसले लेने के बाद भी हमें चेताया जाता है। उच्च उच्च स्तरीय शक्तियां, देवात्माएं, आत्माएं, हमारे पूर्वज, हमारे अदृश्य जगत के साथी हमें सही रास्ते पर लाने के लिए कुछ लोगों के माध्यम से हम तक संदेश पहुंचाते हैं। संदेश तो वो आपके माध्यम से भी आप तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं, लेकिन आप अपने अंतर्ज्ञान से कनेक्ट नहीं होते। आपका चेतन मन इतना स्ट्रांग होता है कि अपने अंदर की आवाज़ पर यकीन नहीं करता। आपके अंदर से भी आवाज़ आती है, आपके अंदर से भी प्रेरणा आती है, लेकिन उस प्रेरणा को आप नज़रअंदाज कर देते हैं। इसलिए दैव शक्तियां आपके सामने अलग-अलग माध्यमों से सही रास्ता दिखाने की कोशिश करती हैं। उस रास्ते पर यकीन करना बहुत ज़रूरी है। मान लीजिए कि आप लाइफ के किसी मोड़ पर अपने आप को असहाय महसूस कर रहे हैं। आपके अंदर एक भाव आ रहा है कि मुझे अपनी लाइफ को डिस्ट्रॉय कर देना चाहिए, मुझे अपनी लाइफ को ख़त्म कर देना चाहिए, और मैं धीरे-धीरे उस विचार को स्ट्रांग करते जाता हूँ। I should kill myself, my life is worthless.
ऐसा मुझे लगता है और मैं धीरे धीरे उसी तरह के थॉट्स को जनरेट करता हूँ, उसी तरह के थॉट्स के साथ बहने लगता हूँ। दिव्य शक्तियाँ आपको उन थॉट्स से मुक्ति दिलाने के लिए कोई ना कोई मैसेज भेजती हैं। कोई किताब आपके सामने पहुँचा दी जाती है जो आपको पॉजिटिव कर सके। आपसे कोई ऐसा व्यक्ति मिल सकता है जो आपको अच्छी बातें बताए। आपके सामने कोई ऐसा वीडियो आ सकता है जो आपको मोटिवेट करे। आप सुनते हैं, आप पढ़ते हैं, आप उस व्यक्ति से बात करते हैं, लेकिन फिर भी आपको उस व्यक्ति की बात पर यकीन नहीं आता। आप वापस उसी ट्रैक पर आ जाते हैं जो आपको नीचे की तरफ ले जा रहा है। ऐसे में विश्वास रखना बहुत ज़रूरी है। आपको किसी न किसी व्यक्ति पर विश्वास करना होगा और वो व्यक्ति जो बातें कहे उन बातों को गहराई से सुनना होगा, समझना होगा और उन पर यकीन करना होगा। लोग आपसे कहेंगे कि थोड़ा सा धैर्य रखो, वक्त है, बदलने में देर नहीं लगती, लेकिन आप यकीन नहीं करते। आपको यकीन करना पड़ेगा कि वक्त यदि खराब है तो वक्त अच्छा भी होगा, वक्त बदलेगा। ये वक्त बदलने के लिए ही है, वक्त स्थायी रहने के लिए नहीं है। वक्त कभी भी स्थिर, स्थायी और एक जैसा नहीं होता। ईश्वर का एक संदेश है कि आप जैसा चाहते हैं आपकी दुनिया वैसी नहीं हो सकती। ईश्वर कहता है कि मुझे बहुत सारी चीज़ें मैनेज करनी है, बहुत सारी चीज़ों को मुझे नियंत्रित करना है, उनका पालन पोषण करना है और उन्हें आगे ले जाना है। तो मैं सब कुछ आपके जैसे नहीं कर सकता, आपकी हर डिमांड पूरी नहीं की जा सकती, आपके हिसाब से सारे निर्णय नहीं लिए जा सकते। जैसे आप किसी परिवार के मुखिया हैं, उस परिवार में एक व्यक्ति को ज़्यादा पैसा चाहिए किसी प्रोजेक्ट के लिए, उसका भाव सही है, उसका प्रोजेक्ट भी सही है, उसमें सफलता की संभावनाएं भी हैं, लेकिन आपके पास टोटल 25 लाख है और वो व्यक्ति पूरे 25 लाख मांगे तो एक मुखिया होने के नाते आप सारे पैसे उसको नहीं दे सकते। आपको और भी चीज़ों का ख्याल रखना है। आपको ये भी देखना है कि घर कैसे चलेगा, आपके कर्जे कैसे चुकेंगे, और उसके और भी भाई बहन हैं, उसके और भी सहयोगी हैं, और भी परिवार के सदस्य हैं जिनको भी ज़रूरत पड़ सकती है, आकस्मिक आपदाएं आ सकती हैं जिनके लिए पैसे की ज़रूरत पड़े, तो आप उसकी डिमांड को पूरा नहीं करेंगे। ऐसे ही ईश्वर है। ईश्वर का कहना है कि मैं हर वक्त आपके हिसाब से नहीं चल सकता, आप समय के अनुसार चलिए, जो कुछ भी आपको मिलता है आप स्वीकार कीजिए, आप थोड़ा सा धैर्य रखिए, आप थोड़ी सी सहजता लेके आइए। हो सकता है कि समय आने पर मैं आपकी डिमांड पूरी कर दूं और आप जो चाह रहे हैं मैं आपसे, मैं आपको उससे कहीं ज़्यादा दे दूं, लेकिन वक्त मैं तय करूंगा। और इसीलिए गीता में कहा गया है कि कर्मण्यवाधिकारस्य मा फलेषु कदाचन, मा कर्म फल हेतुर्भो मा तु संगति कर्म। कर्म करो, फल कब मिलेगा इसकी चिंता मत करो। क्यों मत करो? क्योंकि हो सकता है कि अभी मैं आपका अकाउंट सेटल कर रहा हूं, आपको लगता है कि आप जो मेहनत कर रहे हैं उसका फल आपको नहीं मिल रहा। ऐसा नहीं है, वो फल मिल रहा है, लेकिन हो सकता है कि उस फल को मैं आपके पिछले डेबिट से एडजस्ट कर रहा हूं। पहले आपके कर्जे को भर रहा हूं, फिर आपको मैं देना शुरू करूंगा। मेरी ये प्राथमिकता है, ये मेरी जिम्मेदारी है कि पहले मैं आपके कर्ज को चुकता करूं, उन कर्जों को निपटाऊं, फिर आपको नई चीजें दूं। क्योंकि आप कर्ज में डूबे हैं और दूसरी तरफ मैं आपको वैभव दे दूं, विलासिता दे दूं, समृद्धि दे दूं, संपन्नता दे दूं, तो आप तब भी खुश नहीं हो सकेंगे, क्योंकि कर्ज में डूबा हुआ व्यक्ति खुश नहीं रह सकता। महाजीवन के अपने कर्ज होते हैं। और इतनी बेचैनी, इतनी घबराहट क्यों? क्या आपका जीवन सिर्फ 60-70 साल का है? क्या 60-70 साल में आपका जीवन खत्म हो जाने वाला है? ऐसा नहीं है। आपका जीवन चलता रहेगा। आपका जीवन वास्तव में न तो कभी शुरू होता है, न ही कभी खत्म होता है। न कभी आप पैदा होते हो, न कभी आप मरते हो। इसलिए चिंता किस बात की है? इस शरीर से जुड़ी हुई डिमांड्स सब कुछ नहीं है। थोड़ा सा, थोड़ा सा विश्वास करो। और यही बातें जब महापुरुष, संत, किताबें आपसे कहते हैं तो आपको संदेह होता है, लेकिन संदेह करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इस सृष्टि में जो भी कुछ लिखा गया है वो मन गढ़ंत नहीं है। दैवीय शक्तियां व्यक्ति के अंतर में बैठती हैं और उसे बताती हैं, उसे मार्गदर्शित करती हैं और तभी किताबें लिखी जाती हैं। इतने लोगों ने इतना ज्ञान लिपिबद्ध किया, कहां से आया, कैसे आया? वेद लिखे गए, पुराण लिखे गए, उपनिषद लिखे गए, धर्म ग्रंथ लिखे गए, और सब में लगभग लगभग एक जैसी बातें हैं। और इतने वृहद रूप में लाखों श्लोक रच डाले ऋषियों ने।
कहाँ से आया ये ज्ञान? क्या एक व्यक्ति अपने छोटे से जीवन में इतना ज्ञान संग्रहित करने में, अर्जित करने में सक्षम है? बिल्कुल नहीं। व्यक्ति को ये ज्ञान उसकी अंतर चेतना के जरिए, दिव्य शक्तियों के जरिए मिलता है। ईश्वर हमेशा संकेत और संदेश देता है। ये आपकी अवेयरनेस है कि आप उन संदेशों को सुन पाते हैं कि नहीं। इसलिए ईश्वर कहता है कि यदि आप अपनी अंतरात्मा की आवाज़ नहीं सुन पाते तो आप विश्वास कीजिए, किसी भी अच्छे और सशक्त व्यक्ति का अनुसरण कीजिए। यदि वो व्यक्ति अच्छा है तो निश्चित रूप से उसको किसी न किसी रूप में ज्ञान मिल रहा होगा। वो किसी और अच्छे उच्च स्तरीय व्यक्ति से जुड़ा हुआ हो सकता है, उसके ज्ञान का स्रोत उसका उच्च स्तरीय अध्ययन हो सकता है, उसके ज्ञान का स्रोत उसके अंतरात्मा हो सकती है, उसके ज्ञान का स्रोत जीवात्मा जगत के उसके मार्गदर्शक हो सकते हैं। तो विश्वास करना बहुत ज़रूरी है। विश्वास, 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 यही बात मैं कहता हूँ। कई बार लोग मेरे पास समस्याएं लेकर आते हैं, मुझे फ़ोन लगाते हैं। कई बार मैं कहता हूँ कि थोड़ा सा धैर्य रखो, आपकी ज़िंदगी में बदलाव ज़रूर आएगा। फिर उनका फ़ोन आता है, बदलाव नहीं आया। फिर मैं कहता हूँ कि नहीं आएगा, थोड़ा सा धैर्य रखो, थोड़ा सा धैर्य रखो। लेकिन वो बेचैन और व्यग्र रहते हैं, उनको विश्वास नहीं होता कि परिवर्तन आएगा। आखिरकार साल दो साल बाद परिवर्तन आ जाता है, लेकिन उस एक साल में वो अपने आप को इतना बेचैन, व्यग्र और परेशान कर लेते हैं कि जब परिवर्तन आता है तो उसको स्वीकार करने की अवस्था में ही नहीं रहते, क्योंकि वो अपनी मानसिक स्थिति को, शारीरिक स्थिति को बहुत नीचे गिरा चुके होते हैं। व्यग्रता, बेचैनी, असहजता व्यक्ति को बीमारी की तरफ ले जाती है। शारीरिक, मानसिक, आध्यात्मिक, आधिदैविक, आधिभौतिक, आध्यात्मिक सभी तरह के ताप उसको घेरने लगते हैं। इसलिए विश्वास बहुत ज़रूरी है। यदि विश्वास होगा तो धैर्य आएगा, धैर्य आएगा तो शांति आएगी। विश्वास कीजिए, ठगे जाने की चिंता मत कीजिए। एक आध बार कभी आप ठगे गए तो इससे अपने विश्वास के स्तर को मत गिराइए। आपका विश्वास यदि अच्छे स्तर का है, आपका विश्वास यदि उच्च स्तर का है, तो आपको देवात्माएं स्वयं मार्गदर्शित करेंगी। स्वयं उन देव देवात्माओं का मार्गदर्शन आपको प्राप्त होगा। भले ही व्यक्ति खलनायक है, लेकिन आपको वो व्यक्ति ना लायक की तरह ज्ञान देगा। उसके माध्यम से भी आपको अच्छी बातें पता चल जाएंगी, भले ही व्यक्तिगत स्तर पर वो कितना भी नीचे गिरा हुआ क्यों ना हो। कई बार हमें यह भी लगता है कि हम जिन लोगों पर भरोसा करते हैं, जिन लोगों की बातों को हम ईश्वर का संदेश मानते थे और ऐसे लोग बाद में ट्रैप हो गए, ऐसे लोग एक्सपोज हो गए, ऐसे लोग गिरे हुए निकले। लेकिन आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आपने उस व्यक्ति पर विश्वास नहीं किया था, आपने उस व्यक्ति के पीछे परमात्मा देखा था, उसने उस व्यक्ति के पीछे आपने दिव्यात्मा को देखा था, तो आपको लाभ दिव्यात्मा की तरह ही मिला होगा और आगे भी मिलता जाएगा। व्यक्ति को छोड़ दीजिए, व्यक्ति के पीछे से जो आवाज़ आ रही है वो आवाज़ परमात्मा की ही होती है। यदि वो व्यास गादी पर बैठ जाए, यदि वो प्रवचन देने लगे, यदि वो ज्ञान देने लगे, तो वो ज्ञान ईश्वरीय ज्ञान ही होगा। भले ही वो कोशिश करे थोड़ा बहुत लाग लपेट करने की, अपनी स्वार्थ सिद्धि की, लेकिन सही ज्ञान को वो बहुत ज़्यादा तोड़ मरोड़ नहीं सकेगा। इसलिए ज्ञान से जुड़िए, ज्ञान के स्रोत से जुड़िए, परमात्मा से जुड़िए, विश्वास रखिए। बहुत बहुत धन्यवाद।